गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? मैं बहुत अच्छा हूँ और होप करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आया हूँ जिसके अंदर हम विंटर्स के अंदर क्या प्रिकॉशंस लें डॉग्स के लिए। देखिए विंटर्स आ रही हैं, अभी नवंबर स्टार्ट हो गया है, विंटर्स आ रही है और डॉग्स के डे टू डे एक्टिविटीज़ के अंदर आपको क्या क्या ध्यान देने हैं, उनके फूड के अंदर क्या क्या ध्यान देने हैं, क्या मेडिसिन्स आपके पास में होनी चाहिए, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। अभी हम एक छोटे से टॉपिक को लेके चलेंगे कि जो अभी हमारा जो नया मौसम जो आ रहा है उसको हम कैसे देखें। देखिए सबसे पहली बात है कि आप ना फैंस और ये सब चलाना बंद कर दीजिए। अगर आपको अपने कैनल को सुखाना भी है तो इस केस में भी आपको डॉग्स को वहाँ से हटाना होगा, क्योंकि इस बात को आपको समझना होगा कि देखिए अगर आपको कैनल सुखाना भी है और डॉग्स वहीं पे है और फ़ैन चल रहा है, आपको लगेगा पाँच मिनट में क्या फ़र्क पड़ता है। डॉग्स बहुत जल्दी सर्दी पकड़ लेते हैं और सर्दी पकड़ने के बाद में डॉग्स को ठीक करना बहुत बड़ा सिरदर्द होता है। तो इसीलिए मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि अभी से ही आप विंटर्स के प्रिकॉशंस लेना शुरू कर दीजिए। विंटर्स के प्रिकॉशंस में आपको क्या-क्या लेना है, देखिए सबसे पहली बात, डेली वॉश करना अगर पॉसिबल नहीं है तो आप थोड़ा सा कम कर दीजिए फ्लोर को क्लीन करना वाटर से, उसको ड्राई साफ़ कर सकते हैं। और अगर आप वाटर से साफ़ करते हैं तो उसके बाद में फिर आप उसको ड्राई करने के लिए डॉग्स को वहाँ से हटा लीजिए, फ़ैन चला दीजिए, अच्छी तरह से वाइप आउट कीजिए, थोड़ा सा उसको ड्राई होने दीजिए, उसके बाद ही डॉग्स को छोड़िए। डॉग्स को जो सबसे ज़्यादा सर्दी लगती है वो नीचे फ्लोर से लगती है। अगर आपने उसका फ्लोर ठंडा किया हुआ है, अगर आपने उसका फ्लोर को आ, मतलब इंसुलेट नहीं किया है, तो डॉग्स को पॉज से और पेट के नीचे से सबसे ज़्यादा सर्दी लगती है। तो इसलिए आपको इसको कंट्रोल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए सबसे पहली बात कि आपको फ्लोर के ऊपर मैटिंग बिछानी पड़ेगी। किस तरह की मैटिंग? देखिए आजकल बहुत सारी विनाइल मैटिंग्स और कॉयर मैटिंग्स, रबर मैटिंग्स आती हैं। मेरे जैसे डॉग्स जो होते हैं ये सभी रबर मैटिंग्स को नहीं बर्दाश्त करते। इनको मेन दिक्कत क्या होती है कि आप रबर मैटिंग बिछाने जाएंगे तो ये काटना शुरू कर देंगे। तो ऐसे केस में अगर आपको लगता है कि रबर मैटिंग नहीं बिछा सकते तो विनाइल विनाइल मैटिंग आती है, मैटिंग आती है, इसको आप स्टिक कर सकते हैं ज़मीन पे, किसी स्टिक करने वाली फेविकोल या फिर बहुत सारी और भी एडेसिव्स आते हैं उनके साथ में। या फिर आप एक काम कर सकते हैं, कॉयर मैट्स, कॉयर मैट्स आती हैं, कॉयर मैट्स आप बिछा सकते हैं। कॉयर मैट्स जो है, ये मैट्स जो हैं ये रफ़ होती है, डॉग्स को पसंद नहीं होती च्यू करनी, आप वो बिछा सकते हैं। कुछ एरिए में, पूरे एरिया में बिछाना तो पॉसिबल नहीं होता, कुछ एरिया में बिछा दें। आप ना बेड बनाएं जो ज़मीन से रेज्ड हों और उसके नीचे वुड लगी हुई हो, लकड़ी। क्यों? क्योंकि जो वुड है वो बहुत अच्छा इंसुलेटर का काम करती है और टाइम टू टाइम उसे आप क्लीन करते रहें। अगर पॉसिबल है तो आप कोई ना कोई डिसइनफेक्टेंट स्प्रे भी मार दें उसके ऊपर, ताकि उसके अंदर कोई कीड़े या इस तरह की कोई पॉसिबिलिटी ना रहे। तो अभी देखिए बहुत ज़्यादा विंटर नहीं शुरू हुई है तो आप ना बोरियाँ खरीद लीजिए। बोरी खरीद लीजिए और बोरी खरीदने का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि ये बोरी होती है बहुत अच्छा इंसुलेशन का काम करती है और इजीली अवेलेबल होती है। क्या कर रहे हो बेटा? खेलो चुपचाप आराम से। अभी वहाँ पे खेलना शुरू हो गया इन लोगों का और एक को टारगेट कर रहे हैं ये लोग, तो अभी थोड़ा सा खेलेंगे ये लोग और उसकी पिटाई होगी जिसको ये लोग सेलेक्ट करेंगे। डेजी, तो आप ना बोरी खरीद लीजिए। बोरी कम से कम देखिए आपको एक डॉग के लिए कम से कम पाँच बोरी खरीदनी चाहिए। मैं जब भी विंटर शुरू होती है तो मैं कम से कम नहीं है तो आ, अपने डॉग्स के लिए तीस चालीस बोरी ख़रीदता हूँ। तीस चालीस बोरी ख़रीदने का मतलब ये होता है कि आ, कुछ उनको पिनाने के काम आती है और कुछ उनको बिछाने के काम आती है। बोरियाँ बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती, इसके लिए ना अगर वो फाड़ भी देते हैं तो आपको इसमें कोई मतलब इतना ज़्यादा लॉस भी नहीं होता और पेन भी नहीं होता। तो बोरियों का सबसे अच्छा काम क्या है कि आप ना उसके ना कोट्स बना सकते हैं बोरियों के। कोट कैसे बनाने हैं इसके लिए मैं एक अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर बोरी के कोट कितनी आसानी से सिर्फ दो टाके लगा के आप बोरी के कोट बना सकते हैं। बोरी के जो कोट्स होते हैं वो बहुत अच्छा इंसुलेशन का काम करते हैं। और सबसे मेन चीज़ क्या है कि बोरी के जो कोट्स होते हैं ना उनको ना अगर आप एक डॉग अगर चार पाँच दिन भी चलाता है या हफ्ते भर भी चला लेता है तो तब भी आपके लिए बहुत ज़्यादा महंगे नहीं पड़ते। और दूसरी बात है कि अगर वो फट भी जाते हैं तो नीचे बिछाने के काम आ जाते हैं। तो आप ना अगर एक डॉग के लिए पाँच बोरी भी लेके रखते हैं और आप उनको रेगुलरली उनको यूज़ करते हैं तो ठंड में आपको बहुत बड़ा मतलब ऐसा हो जाएगा कि आपको लगेगा ही नहीं कि आप जैसे ठंड आई है। वरना क्या होता है, ठंड आ गई है तो आपको बहुत सारे इंतज़ाम करने पड़ते हैं। तो सबसे पहले इंतज़ाम कीजिए कि आप उनको ज़मीन से ऊपर सुलाना शुरू कीजिए, यानी उसके नीचे कुछ ना कुछ बिछाना शुरू कर दीजिए। बिछाने के बाद में बोरियां लेके आइए। बोरियों के आपको मैं कोट्स बनाना सिखा दूंगा अगली बार। मैंने पिछली एक काफ़ी दिन पहले भी मैंने एक बार एक इसके ऊपर क्लास ली थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि बोरी से आप कैसे बना सकते हैं उनके कोट्स और उनके नीचे बोरियां डालना शुरू कर दीजिए। अगर वो फ्लोर पे सोते हैं, अगर रेस किसी चीज़ पे नहीं सोते हैं तो आप उनके नीचे बोरियां डालना शुरू कर दीजिए, वो अपने आप इकट्ठी करके बैठ जाते हैं उसके ऊपर। और कोशिश कीजिए कि अगर आपका फ्लोर अगर इंसुलेट हो सके, विनाइल फ्लोरिंग, रबर फ्लोरिंग या फिर वुडन प्लाई अगर आप नीचे डाल सकते हैं वो डाल दिए। उसके बाद में डॉग्स की नाक का ध्यान रखिए। अगर उनकी नोज़ अगर उनकी नोज़ अगर गीली हो रही है, इसका मतलब है कि अगर उनकी उनको ठंड लग रही है या फिर ठंड लग सकती है, तो ऐसे केसेस में आपको फ़ौरन आपको मेडिसिन्स करनी है, एंटीबायोटिक्स। और अगर फीवर आ रहा है तो एंटीपायरेटिक मेडिसिन, फीवर की मेडिसिन आती है, हिमपायरिन और बहुत सारी मेडिसिन आती हैं डॉग्स के लिए। पैरासीटामोल और ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल मत कीजिए अनलेस की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो।
तो होप करता हूँ कि आप इन प्रिकॉशंस को अपनाएँगे और अपने कैनल के अंदर आप डॉग्स को हेल्दी रखेंगे। Thank you for watching my channel. Hope आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम डॉग से रिलेटेड ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते हैं जिससे ओनर्स को और ब्रीडर्स को बहुत फ़ायदा होता है। Thank you for watching, have a good day.